हाय फ्रेंड्स, मैं हूं अमित और आप देख रहे हैं Amit Santra यूट्यूब चैनल। और आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके पास एक पैन कार्ड है एंड आप उस पैन कार्ड को आधार कार्ड के साथ जब लिंक करवाने जाते हो तो आपका डेट ऑफ बर्थ मिसमैच ऐसा कुछ भी दिखा सकता है।
आप कैसे पैन कार्ड में name, date of birth, address, photo, signature, mobile number, Gmail ID change कर सकते हो।
इस वीडियो में हम उसी बारे में बात करने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं।
पैन कार्ड में करेक्शन करने के लिए सबसे पहले आपको गूगल को ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद आपको सिंपली इधर सर्च करना है NSDL PAN card correction करके। सर्च करते ही आप देख सकते हो कि बहुत सारा ऑप्शन आ चुका है। इसमें से सबसे पहले वाला जो ऑप्शन है www.onlineservice.nsdl.com, इस पर आपको क्लिक कर देना। इसमें क्लिक करते ही आप NSDL online PAN application का करेक्शन का जो वेबसाइट है उसमें हम आ चुके हैं। आपको इधर आने में कोई प्रॉब्लम होता है तो मैं इस वेबसाइट का लिंक मैं मेरा डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से डायरेक्ट इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। इधर आने के बाद आपको सिंपली इधर नीचे की तरफ चले आना है एंड देखिए एप्लीकेशन टाइप, एप्लीकेशन टाइप में आपको चेंज और करेक्शन इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए नेक्स्ट ऑप्शन है कैटेगरी। कैटेगरी में आपको हमेशा इंडिविजुअल को चूज़ कर लेना है। इंडिविजुअल चूज़ करने के बाद आप देख सकते हो कि एप्लीकेंट इन्फॉर्मेशन, इसमें आप जो भी चेंज करवाना चाहते हो उस नया पैन कार्ड में जो भी चाहते हो उसको इधर एंटर करना होगा, ठीक है। तो मेरा टाइटल मैं दे देता हूँ। टाइटल, टाइटल देने के बाद आपका जो भी सरनेम है इधर एंटर करना होगा। तो मैं सरनेम एंटर कर देता हूँ। सरनेम एंटर करने के बाद आपका जो भी फर्स्ट नेम है इधर एंटर कर देना है। फर्स्ट नेम एंटर करने के बाद इधर देखिए डेट ऑफ बर्थ, आप नया पैन कार्ड में जो भी डेट ऑफ बर्थ चाहते हो उस डेट ऑफ बर्थ को इधर एंटर करना होगा। नया डेट ऑफ बर्थ एंटर करने के बाद आपका जो भी ईमेल आईडी है उसको इधर एंटर कर देना है। ईमेल आईडी एंटर करने के बाद राइट साइड में देखिए मोबाइल नंबर, आप जिस भी मोबाइल नंबर को पैन कार्ड के साथ लिंक करवाना चाहते हो उस मोबाइल नंबर को सिंपली इधर एंटर कर देना है। मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद देखिए एक ऑप्शन है वेदर सिटीजन ऑफ इंडिया, आप अगर इंडिया से हो तो येस पे क्लिक करना, अगर आप इंडिया के बाहर से हो तो नो पे क्लिक कर सकते हो। तो मैं येस पे क्लिक कर देता हूँ। येस पे क्लिक करने के बाद देखिए आपका पैन नंबर इधर मांगना है, तो इधर आपको अपना पैन नंबर एंटर कर देना है। पैन नंबर एंटर करने के बाद देखिए इधर एक बॉक्स है, इसमें आपको सिंपली टिक करना है एंड इधर जो कैप्चर कोड है इसको सही से आपको फिल कर लेना है। कैप्चर फिल करने के बाद आपको सिंपली इधर सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करते आप देख सकते हो कि थोड़ा लोडिंग दिखाया एंड इधर देखिए आपका एक टोकन जनरेट हो चुका है। इस टोकन नंबर को आपको सिंपली इधर से कॉपी कर लेना है एंड आप किधर भी लिख के रख सकते हो, क्योंकि अगर नेट चला जाता है तो बाद में इस टोकन नंबर को ही देकर आपको लॉगिन होना है, ठीक है। तो मैं टोकन नंबर को सेव कर लेता हूँ। टोकन नंबर सेव करने के बाद आपको simply continue with PAN application form पे क्लिक कर देना है। इसमें क्लिक करते आप देख सकते हो कि ऑनलाइन पैन एप्लीकेशन ये फॉर्म ओपन हो चुका है। इसमें फोर स्टेप है, एक है गाइडलाइन, एक पर्सनल डिटेल्स, एक contact and other details and document details. फिर देखिए तीनों ऑप्शन आ चुका है। इसमें submit digitally through e sign and e KYC paperless, अगर आप इस पे सिलेक्ट करके रखते हो इसका मतलब है आपको कुछ भी डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने का जरूरत नहीं है।
आप सिर्फ आधार कार्ड के बेस पे आपका डेट ऑफ बर्थ, नेम कुछ भी इधर चेंज करवा सकते हो, ठीक है। अगर आप इस फर्स्ट ऑप्शन को चूज करते हो तो आपका पैन कार्ड में आपका सिग्नेचर नहीं आएगा, आपको फिजिकली सिग्नेचर करना होगा, फिर आप उसको किसी भी जगह पर अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शन है submit scan images through e sign. इसका मतलब है आप आधार से ही ई साइन कर सकते हो, लेकिन आपका जो भी डॉक्यूमेंट्स है उसको आपको स्कैन करके इधर अपलोड करना पड़ता है, ठीक है। अगर आप मान लो कि नेम चेंज कर रहे हो तो आपको अपना नेम किसमें सही है उसको इधर अपलोड करना पड़ता है। अगर आप एक लड़की हो और आप शादी के बाद नेम चेंज करवा रहे हो, मतलब आपका सर नेम चेंज करवा रहे हो, तो आपको सिंपली अपना मैरिज सर्टिफिकेट इधर अपलोड करना होता है, ठीक है। तो मैं सबसे पहले वाला ऑप्शन को ही रहने देता हूँ, क्योंकि पैन कार्ड आने के बाद बाद में मैं उसको साइन कर दूंगा तो बहुत ही ईजी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शन देखिए, whether physical PAN card is required. आपको फिजिकल पैन कार्ड चाहिए, येस और नो। मुझे फिजिकल पैन कार्ड चाहिए तो मैं येस पे क्लिक कर देता हूँ। येस पे क्लिक करने के बाद देखिए परमानेंट अकाउंट नंबर, मतलब आपका पैन नंबर इधर फिर से शो कर रहा है। उसके बाद देखिए Aadhaar number only for individual, आप खुद ही अप्लाई कर रहे हो इसलिए आपको आधार पे टिक करना है एंड आपका आधार का जो लास्ट फोर डिजिट है आपको इधर इंटर कर देना है। तो मैं इंटर कर देता हूँ। आधार का लास्ट फोर डिजिट इंटर करने के बाद देखिए नेक्स्ट ऑप्शन है कि आपका जो भी फोटोग्राफ आधार में अवेलेबल है वही पैन कार्ड में अपडेट होके आएगा या नहीं। तो मैं इस पर येस पे क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद देखिए इधर ई I D number ये आप दे सकते हो, अदरवाइज इसको छोड़ सकते हो। उसके बाद इधर भी कुछ देना नहीं है, आपको सिंपली नीचे की तरफ जाना है। आपको एक बार इधर सेव ड्राफ्ट कर लेना है, क्योंकि अगर नेट चला जाता है या बहुत टाइम आप इस फॉर्म फिलअप को करने के लिए लगा देते हो तो ये लॉग आउट हो जाता है या सीजन एक्सपायर हो जाता है। तो मैं इसको सेव कर लेता हूँ। सेव करने के बाद नीचे की तरफ चलते हैं। इधर देखिए फुल नेम ऑफ एप्लीकेंट, मतलब मेरा नेम क्या है, इधर फुल नेम दिखा रहा है। अगर इसमें कोई गलती हो गया तो आप इस पर सुधर लेना, ठीक है। तो इधर देखिए मेरा सब कुछ सही है। उसके बाद मेरा डेट ऑफ बर्थ भी सही है। मेरा जेंडर इधर चूज़ करने के लिए बोल रहा है तो मैं मेरा जेंडर चूज़ कर लेता हूँ। मैं और एक बात आप सभी को बता देना चाहता हूँ कि आप पैन कार्ड में जिस भी डॉक्यूमेंट्स को आप अपडेट करवाना चाहते हो उसके बगल में देखिएगा एक एक बॉक्स है, इस पर आपको सिंपली टिक करना है। अगर आप मान लो कि आप नेम चेंज करवाना चाहते हो तो इस पर आपको टिक करना है, अदरवाइज छोड़ देना है, ठीक है। और अगर डेट ऑफ बर्थ को आप चेंज करना चाहते हो तो डेट ऑफ बर्थ को चूज करना है। आप जिस भी डॉक्यूमेंट्स को चेंज करना चाहते हो उस पर आपको टिक कर देना है। तो फिलहाल नीचे की तरफ चलते हैं। इधर देखिए फोटो मिसमैच, सिग्नेचर मिसमैच, इस पर आपका कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। उसके बाद देखिए डिटेल्स ऑफ पेरेंट, इस पर आपको टिक कर देना है। टिक करने के बाद इधर देखिए आपका Father Name देने के लिए बोल रहा है, तो आपका Father Name में भी गलती हो सकता है तो आप उसको इधर से सही कर सकते हो। मतलब आपका फादर का सरनेम में अगर कुछ गलती हो गया है तो आप इधर से सही सरनेम इधर इंटर कर सकते हो एंड वही आपको प्रिंट होके बाद में गवर्नमेंट के तरफ से आपके घर में भेजा जाएगा, ठीक है। तो मैं मेरा फादर का सरनेम दे देता हूँ।
सरनेम देने के बाद देखिए फादर फर्स्ट नेम, मेरे फादर का फर्स्ट नेम भी मैं इधर दे देता हूँ। फर्स्ट नेम देने के बाद देखिए मदर नेम, इस पर ऑप्शनल है, आप मदर नेम दे भी सकते हो, अदरवाइज इसको छोड़ सकते हो, तो हम छोड़ देते हैं। उसके बाद देखिए parents name to be printed on the PAN card, आप पैन कार्ड में आपका फादर या मदर किसका आप नेम प्रिंट चाहते हो, तो मैं Father Name को ही रहने देता हूँ एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ। नेक्स्ट पे क्लिक करते आप देख सकते हो हमारा जो गाइडलाइन प्रोसेस था वो कंप्लीट हो चुका है एंड पर्सनल डिटेल्स भी कंप्लीट हो चुका है। तो हम कॉन्टैक्ट एंड अदर डिटेल्स पे आ चुके हैं। नेक्स्ट ऑप्शन देखिए एड्रेस ऑफ कम्युनिकेशन, इसमें आपको कुछ भी देने का जरूरत नहीं है। अगर आप अपने एड्रेस चेंज किए हो तभी इधर इंटर करना होगा, मतलब आप पहले कहीं और जगह पर रहते थे एंड आपने आपका घर शिफ्ट करके दूसरी जगह पर कर लिया, तो आपको सब कुछ एड्रेस चेंज करना होता है, तभी आप इधर एड्रेस देना पड़ेगा, अदरवाइज आप इस एड्रेस को इधर से छोड़ देना है क्योंकि कुछ भी एंटर करने का जरूरत नहीं है। अगर आप एड्रेस चेंज करते हो तो आपको सिंपली इस ऑप्शन पे टिक करना है, ठीक है। उसके बाद देखिए telephone number and email ID, अगर आप mobile number and email ID को अपडेट करवाना चाहते हो तो इस पर सिंपली टिक करना है। एंड देखिए एक कंट्री कोड दे रहा है, तो कंट्री कोड हमारा इंडिया है, तो मैं इंडिया लिख देता हूँ। इंडिया लिखते ही देखिए 91 इंडिया आ चुका है, तो मैं इसे सिलेक्ट कर लेता हूँ। मेरा mobile number and email ID सब कुछ सही है। उसके बाद देखिए mention Aadhaar permanent account number, आप किसी का भी पैन कार्ड का नंबर इधर मेंशन कर सकते हो, तो मैं इसको छोड़ देता हूँ। उसके बाद सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करते आप देख सकते हो कि हम लास्ट ऑप्शन पे आ चुके हैं कि डॉक्यूमेंट डिटेल्स। इसमें आप देख सकते हो कि प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी आधार है, प्रूफ ऑफ एड्रेस भी आधार है, proof of date of birth भी आधार है, मतलब मेरा आधार में सब कुछ है, उसके बेस पे ही मैं पैन कार्ड में करेक्शन कर रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद देखिए प्रूफ ऑफ पैन, आपका पैन कार्ड का प्रूफ क्या है, कॉपी ऑफ पैन कार्ड, क्योंकि मेरे पास पैन कार्ड है। अगर आपके पास पैन कार्ड नहीं है तो आप यहाँ पर नो डॉक्यूमेंट्स भी दे सकते हो, अदरवाइज आपके पास अगर पैन कार्ड का कोई जेरोक्स है तो आप उसको भी इधर अपलोड कर सकते हो। तो मैं कॉपी ऑफ पैन कार्ड कर देता हूँ। इधर देखिए डिक्लेरेशन, इसमें आपको सिलेक्ट पे क्लिक करना है एंड हिमसेल्फ और हर सेल्फ पे चूज कर लेना है। चूज करते आप देख सकते हो कि मेरा नाम इधर ऑटोमेटिक आ चुका है। एंड देखिए एक पॉपअप आ रहा है कि kindly save your details to avoid data loss, तो मैं इस पर ओके पे क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद देखिए आई और we have enclose dash number of document supporting purpose change and correction. Change और करेक्शन करने के लिए मैं कितना डॉक्यूमेंट्स इधर अपलोड करूंगा, ठीक है। आपको कोई भी डॉक्यूमेंट स्कैन करके अपलोड करने का जरूरत नहीं है, ऑटोमेटिक ये आधार के बेस पे अपडेट हो जाएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर टू डॉक्यूमेंट्स दे देता हूँ क्योंकि एक है पैन कार्ड और एक है आधार कार्ड। टू देने के बाद आपका प्लेस, आपका जो भी विलेज नेम होगा आप इधर एंटर कर सकते हो। प्लेस एंटर करने के बाद आपको सिंपली सबमिट पे क्लिक कर दें। सबमिट पे क्लिक करते ही आप देख सकते हो कि request for change and PAN correction, इसमें आपको पर्सनल डिटेल्स फिर से ओपन हो चुका है। इसमें आपको आधार का फर्स्ट एट डिजिट देने के लिए बोल रहा है, तो आपका आधार का जो भी फर्स्ट एट डिजिट है आपको इधर एंटर कर देना है। उसके बाद नीचे की तरफ चलते हैं, इधर आपको सिंपली चेक करना है कि आपने सब डॉक्यूमेंट सही से एंटर किया है या नहीं।
आप जिस भी डॉक्यूमेंट्स को अपडेट करवाना चाहते हो उसके बगल में एक टिक है, उसको टिक कर देना है। मैं बार बार इस बात को बता दे रहा हूँ, ठीक है। नीचे की तरफ चलते हैं तो देखिए मेरा सब जो डॉक्यूमेंट्स है वो सही है। मैं एकदम लास्ट में चलता हूँ। लास्ट में जाने के बाद देखिए इधर एक प्रोसेस करके ऑप्शन है, तो हम प्रोसेस पे क्लिक कर देते हैं। प्रोसेस पे क्लिक करते हैं आप देख सकते हो कि थोड़ा लोडिंग दिखा रहा है एंड ऑनलाइन पैन एप्लीकेशन का एक मोड ऑफ पेमेंट आ चुका है। आप इधर डिमांड ड्राफ्ट मतलब बैंक में जाके भी पेमेंट कर सकते हो एंड ऑनलाइन पेटीएम के थ्रू पेमेंट कर सकते हो, अदरवाइज आप बिल डेस्क के थ्रू भी पेमेंट कर सकते हो। तो मैं पेटीएम चूज कर लेता हूँ। पेटीएम चूज करने के बाद आप देख सकते हो कि 106.90 रुपीज़ आपको पेमेंट करना होता है, ठीक है। तो नीचे की तरफ चलते हैं। इधर देखिए एक टर्म्स एंड कंडीशन है, इसको सिंपली आपको टिक करना है एंड प्रोसेस टू पेमेंट पे क्लिक कर देना। इसमें क्लिक करते आप देख सकते हो कि कॉन्फर्म पेमेंट, आपको पे कॉन्फर्म में क्लिक कर देना। इसमें क्लिक करते आप देख सकते हो कि पेटीएम की तरफ से एक स्कैनर ओपन हो चुका है। इसमें आपको सिंपली स्कैन करके आपको पेमेंट करवा देना है। तो मैं पेमेंट कर देता हूँ। पेमेंट करते ही आप देख सकते हो कि your request can not be processed, please try again after some time. ये हमेशा ऐसा ही दिखाता है NSDL का वेबसाइट में, ठीक है। इसके बाद आपको सिंपली क्या करना है, आपको होम पे क्लिक कर देना है। होम पे क्लिक करते आप देख सकते हो कि हम होम पेज पे आ चुके हैं। इधर आने के बाद हमने पहले अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करके रखा था। इधर आपको सिंपली कंटिन्यू विथ एप्लीकेशन पे क्लिक कर देना है। इसमें क्लिक करते ही आपका जो भी टोकन नंबर था, मैंने पहले ही बोला था उस टोकन नंबर को सही से याद करने के लिए या लिख के लिख लेने के लिए, ठीक है। तो मैं टोकन नंबर को एंटर कर देता हूँ। टोकन नंबर एंटर करने के बाद आपको सिंपली अपना जीमेल आईडी भी इधर एंटर कर देना है। एंटर करने के बाद देखिए आपका डेट ऑफ बर्थ, अगर आपने कुछ चेंजेस किया है तो नया वाला डेट ऑफ बर्थ ही आपको इधर देना पड़ेगा। तो मैं नया डेट ऑफ बर्थ दे देता हूँ। डेट ऑफ बर्थ देने के बाद देखिए इधर एक कैप्चर है, इस कैप्चर को आपको सिंपली सही से फिल कर लेना है। कैप्चर फिल करने के बाद आपको सिंपली सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करते आप देख सकते हो कि आधार ऑथेंटिकेशन करके एक ऑप्शन आ चुका है। इसमें आपका token number, name, gender, date of birth, Aadhaar का लास्ट फोर डिजिट सब कुछ शो कर रहा है। इस पे सिंपली आपको इधर टिक करना है एंड ऑथेंटिकेट पे क्लिक कर देना है। ऑथेंटिकेट पे क्लिक करते ही आप देख सकते हो कि कंटिन्यू विथ ई के वाई सी करके एक ऑप्शन आ चुका है। इसमें आपको सिंपली क्लिक कर देना है। इसमें क्लिक करते ही आप देख सकते हो कि एक ओ टी पी वेरिफिकेशन करके पेज ओपन हो चुका है एंड आपका आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल का लिंक है उस मोबाइल में एक ओ टी पी आएगा, उस ओ टी पी को सिंपली इधर एंटर कर देना है। तो मेरा ओ टी पी आ चुका है, मैं इधर एंटर कर देता हूँ। ओ टी पी एंटर करने के बाद आपको सिंपली सबमिट पे क्लिक कर देना है और अगर आपका ओ टी पी नहीं आता है तो आप इधर रीजनरेट ओ टी पी पे क्लिक कर सकते हो। सबमिट पे क्लिक करते आप देख सकते हो कि कंप्लीट विथ ई साइन करके एक नया पेज ओपन हो चुका है। इसमें आपको सिंपली क्लिक कर देना है। इसमें क्लिक करते ही थोड़ा लोडिंग दिखाएगा एंड इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर सर्विस करके एक ऑप्शन आ चुका है। इसमें आपको सिंपली टिक करना है एंड आपका जो भी आधार नंबर है इधर सिंपली एंटर कर देना है। आधार नंबर एंटर करने के बाद आपको सिंपली सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देना है। सेंड ओटीपी पे क्लिक करते ही आपके मोबाइल में फिर से एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को सिंपली इधर एंटर कर देना है। ओटीपी एंटर करने के बाद सिंपली वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक कर देना है। वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करते ही आप देख सकते हो कि थोड़ा लोडिंग दिखा रहा है। तो आप देख सकते हो कि हमारा जो एक्नॉलेजमेंट पेज है वो आ चुका है एंड एक पीडीएफ भी अटैच होकर आ चुका है। इस पीडीएफ का पासवर्ड क्या होगा, अगर आपका डेट ऑफ बर्थ एक एक टू थाउजेंड है तो इधर पासवर्ड होगा zero one zero one two thousand, ठीक है। तो मैं मेरा पासवर्ड दे देता हूँ। पासवर्ड देने के बाद सिंपली आपको ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करते आप देख सकते हो कि मेरा एक एक्नॉलेजमेंट नंबर आ चुका है, मेरा पैन कार्ड का नंबर, मेरा पिक्चर, सब कुछ इधर आ चुका है। अब देख ही सकते हो कि मेरा फुल डॉक्यूमेंट्स आ चुका है। इधर आपको डाउनलोड पीडीएफ करके एक ऑप्शन मिलेगा, आप इस पीडीएफ को डाउनलोड करके भी रख सकते हो। तो मैंने डाउनलोड कर लिया। तो ऐसे ही सिंपल तरीकों से आप NSDL का पैन कार्ड में कुछ भी करेक्शन कर सकते हो, बहुत ही ईजी तरीके से।
वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड ऐसे ही बहुत सारे वीडियो के नोटिफिकेशन पाने के लिए हमारा चैनल का जो नोटिफिकेशन बेल है उसको ऑन कर लेना। अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन है तो आप हमारा कमेंट सेक्शन में आके पूछ सकते हो। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।